हमें लगने वाला है ये थ्रेड, ये ट्वेंटी नंबर का थ्रेड है और ये zero point seventy five M M का हुक है। और हमें एक ऐसा बड़ा रिंग चाहिए। चालू करते हैं, मैजिक चेन करेंगे पहले, उसमें हम करेंगे दो चैन, एक दो, दो चैन करेंगे, फिर डबल क्रोशे, तीन। टोटल हमें चौदह डबल क्रोशे करने हैं। तो ये तेरह डबल क्रोशे करेंगे और एक चैन वाला एक, ऐसा ये पकड़ के चौदह हो जाएंगे। तो अब हमने दो किए हैं, हमें टोटल तेरह डबल क्रोशे करने हैं। टोटल हमारे पास चौदह लूप हो जाएंगे। तीन, चार, तो ये अभी हमारे चौदह लूप हो गए हैं। हम इसको खींच के टाइट करेंगे। फिर हमने यहाँ पर जो चेन किया था उसमें जो टॉप की चेन है उसमें हुक को डालेंगे और स्लिप स्टिच करेंगे। स्लिप स्टिच। नेक्स्ट राउंड में जाते हैं, नेक्स्ट चेन में डालेंगे, सिंगल क्रोशे करेंगे, फिर चेन वन टू, फिर बीच का एक चेन छोड़ेंगे और जो थर्ड चेन है उसमें सिंगल क्रोशे करेंगे, फिर चेन वन टू, बीच का एक चेन छोड़ेंगे और नेक्स्ट चेन में करेंगे सिंगल क्रोशे। ऐसे हमें टोटल राउंड में सिंगल क्रोशे करने हैं। चौदह चेन है तो हमारे पास ये सात चेन स्पेस बनेंगे।
अभी हमारा लास्ट राउंड है तो पहला जो हमने सिंगल क्रोशे किया था उसमें हुक को डालेंगे और करेंगे स्लिप स्टिच। नेक्स्ट राउंड में चलते हैं। पहले सिंगल क्रोशे, फिर डबल क्रोशे, फिर ट्रिपल क्रोशे, वापस ट्रिपल क्रोशे, फिर चैन वन, फिर नीचे से ये जो है दो जगह से लूप में से हुक को डालेंगे, खींचेंगे और सिंगल क्रोशे करेंगे। ये जो लूप है इस पर हमें काम करना है। फिर इसमें हम करेंगे सिंगल क्रोशे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच सिंगल क्रोशे किए हमने। अब ये नेक्स्ट लूप है उसमें हम काम करेंगे। अब ये नेक्स्ट लूप में काम करेंगे, single crochet, double crochet, triple crochet, वापस एक ट्रिपल क्रोशे, चैन वन करेंगे। फिर ये आगे के जो दो लूप है उसमें से हम करेंगे सिंगल क्रोशे, इसमें हुक को डालना है, सिंगल क्रोशे करेंगे। फिर ये लूप में पांच सिंगल क्रोशे करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। वैसे ही आगे के जो है पाँच ये ऐसे पैटर्न करके लेंगे। इसमें डालेंगे पहले वाले चैन में और स्लिप स्टिच करेंगे। उसके बाद ये जो यहाँ पर चैन है, इसमें हम करेंगे slip stitch slip stitch slip stitch slip stitch slip stitch और जो एंड वाला है उसमें स्लिप स्टिच। फिर हम करेंगे सात चैन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अगले चेन में डालेंगे, सिंगल क्रोशे करेंगे, वापस एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। पहले चेन स्पेस में डालेंगे, फिर सिंगल क्रोशे करेंगे। ऐसा हमें हमने दो किया है, अभी तीन, चार, पाँच और तीन जगह करना है, ये दो जगह नहीं करना है। टोटल पाँच चेन हमें करने हैं, पाँच स्पेसेस में ये चेन करने हैं। नेक्स्ट राउंड में जाएंगे, चेन वन, फिर इसमें सिंगल क्रोशे करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। आठ चैन करेंगे। नेक्स्ट चैन में भी आठ चैन करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अब ये बाकी के जो तीन है उसमें भी ऐसे आठ आठ हम सिंगल क्रोशे करके लेंगे। अब ये जो हमारा डिज़ाइन है उसको हम रिंग में लगाएंगे।
सबसे पहले करेंगे चैन, फिर फ़र्स्ट चेन वन में डालेंगे और करेंगे सिंगल क्रोशे। दो, तीन, चार, पाँच, छः। पहले इसमें हम छः में करेंगे, फिर आगे के दो छोड़ेंगे और जो हमारा रिंग है उसमें हम करेंगे चार सिंगल क्रोशे। एक, दो, तीन, चार। इधर चार करेंगे और बीच में एक, दो, तीन, चार, ये चार छोड़ेंगे और अगले वाले जो चार है उसमें करेंगे सिंगल क्रोशे। एक, दो, तीन और चार। वापिस रिंग में चार करेंगे। एक, दो, तीन, चार। वापस एक, दो, तीन, चार छोड़ेंगे और आगे वाले चार में सिंगल क्रोशे करेंगे। एक, दो, तीन, चार। आगे भी हम ये दो लूप को ऐसे ही हमारे जो चैन है उसमें आगे भी, आगे के भी ये दो जो चैन स्पेस है उसको हम इसमें कंटिन्यू करके कंप्लीट करेंगे। देखिए ये हमारा रेडी हो गया है। इसको हमने कट कर दिया है। इसको और छोटा कट करेंगे, इसको और छोटा कट करेंगे और फिर पीछे ये फैब्रिक ग्लू है, देखिए ऐसा खूबसूरत दिखेगा।
ये देखिए, ये ऐसा खूबसूरत डिज़ाइन बन के रेडी होगा। इसको हम थोड़ा सा और सजाएंगे। हमारे पास से कुछ मनी है बीड से, हमारे पास ये कुछ बीड से वो हम इसमें लगाएंगे। पूरा रेडी होने के बाद ये ऐसा दिखेगा। अगर आपको पसंद आया है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।